हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं social साइंस यानी सामाजिक विज्ञान, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पे हम हर एक विषय पे जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पे प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। हमने पिछले पाठ में रोमन साम्राज्य की ताकत और महानता के बारे में पढ़ा है। अगर आपने जो है इसका पहला टॉपिक नहीं देखा है पीछे वाला तो देख लेना, उसमें हमने जो है रोमन साम्राज्य के विषय में जो है प्रकाश डाला था और उसमें हर बात समझने की कोशिश किया था, तो वो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए वीडियो जो पुराना है, ठीक है। इस इसमें के बीच में रोमन साम्राज्य पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्र में बढ़ चुका था। ये काफ़ी ज़रूरी है कि रोमन साम्राज्य जो था पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों में बटा था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। पश्चिमी प्रांतों में राजधानी रोम था, जबकि जो है कुस्तुतुनिया जो है पूर्वी प्रांतों की राजधानी बनी, यानी कुस्तुनतुनिया जो थी जो है पूर्वी प्रांतों की राजधानी बन बैठी। और रोमन सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने जो है 330 ईस्वी में जो है बेजेंतिया के पुराने यूनानी शहर में पूर्वी क्षेत्र की नई राजधानी स्थापित करने में सफल हो गया। नई राजधानी उसके नाम पर जो है कुस्तुनतुनिया के रूप में जी जानी गई, यानी आगे चल के जो है कुस्तुनतुनिया के नाम से जानी गई पूरे विश्व में। और पश्चिमी हिस्सों में साम्राज्य के पतन के करीब एक हज़ार साल बाद के पूर्वी हिस्सों में रोमन साम्राज्य टिका रहा। कहते हैं एक हज़ार साल तक रोमन साम्राज्य को टिका रहना काफ़ी महत्वता की ओर इशारा करता है। और यह पूर्वी रोमन साम्राज्य और जो बेजतातियाँ साम्राज्य के नाम से भी जाना गया, तो ये काफ़ी महत्व रखता है। जो ये देखिए कि रोम साम्राज्य या इसको हमने जो है बैजतियाँ के नाम से भी जाना गया। और ऐसे समय में जब पश्चिमी यूरोप अपेक्षाकृत बिछड़ी हुई थी स्थिति में था, यानी उस समय जो है पश्चिमी यूरोपिया बिल्कुल ही पिछड़ी हुई स्थिति में थी। और यूनानी भाषी लोगों के जो है पूर्वी सभ्यता, आर्थिक, संस्कृति जीवन में बहुत बुलंदी पर पहुंच गई थी। गात और मंडल जो है विशागात आर फैंकरी जैसे विभिन्न जर्मनिक कबीलों के जो है हमले के बाद पश्चिमी में रोमन साम्राज्य ढह सा गया था। और चार सौ छिहत्तर ईस्वी में रोमन साम्राज्य का जो है तख्ता पलटकर इस जो है हमलावरों ने अपने अलग अलग उत्तरवर्ती यानी संशेषण राज्य स्थापित कर लिए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था।
इसमें तो यही प्रश्न सबसे पहले उठता है, क्या इन तमाम राजनीतिक उथल से जटिल परिवर्तन आए? कहते हैं जो ये उथल पुथल हुई, क्या इसमें राजनीतिक परिवर्तन देखने को मिला? क्या रोम, रोमनों ने जो राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था बनाई थी वो पूरी तरह से लुप्त हो गई थी? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। तो इसमें हम देखें तो नई जर्मनी शासक पुरानी जो है व्यवस्थाओं की जगह अपनी जो है व्यवस्थाएँ नहीं लाए। दरअसल इसमें एक बात थी कि रोमन और जर्मनिक समा, समाज एक दूसरे के संपर्क में आए और एक दूसरे में जो है घुल मिल सी गई। कहते हैं जब दो संस्कृति आते हैं आमने सामने तो वो दोनों एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं और कई संस्कृतियाँ जो है एक दूसरे के अपना भी लेते हैं, तो ये आम बात थी। और इसके और उस समय की राजनीतिक और आर्थिक स्थितियों के कारण जो यूरोप एक नई किस्म के समाज को जन्म हुआ। कहते हैं अगर दो संस्कृति आपस में मिलती है तो एक नई समाज का जो है जन्म होता है। और इस समाज की संस्थाएँ और व्यवस्थाएँ रोमन जर्मनिक दोनों से काफ़ी भिन्न थी। और इन समाज की सबसे महत्वपूर्ण संस्था जो थी सामंतवाद थी। समानतावाद जो जो कि सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक संगठनों की पूरी तरह बदल दिए थे। आइए देखें कैसे पद्धति विकसित हुई, इनकी विशेषता क्या थी, तो उसको जो है हम सारे विषय में जो है अगले टॉपिक में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। इसके लिए आपको Tripan study centre के साथ बने रहना पड़ेगा। अगला टॉपिक जो हमारा रहेगा समानतावाद, राजनीतिक और सैन्य और सामाजिक आर्थिक पहलू किस प्रकार की थी, तो उसके विषय में हम अगले टॉपिक में विचार करेंगे। तो ये काफ़ी महत्व रखेगा। यहाँ तक अगर बात आपको समझ हो आ गई होगी यूरोप के बारे में, अगर आपको अच्छा लगा मन से, अगर आप Tripan study centre का हेल्प करना चाहते हो तो इस वीडियो को जो है जितना हो सके शेयर करना है और शेयर करने के यूट्यूब से लिंक कॉपी करना है, व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा देना है। देखिए आपने अपना कार्य कीजिए, कहते हैं इंसान को अपना कार्य बखूबी करना चाहिए, दूसरे व्यक्ति ने कार्य किया कि नहीं किया इस बात को कभी भी सोचने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मैं अपना कार्य सदैव करता ही रहता हूँ, तो आपका भी कार्य जितना हो सके Tripan study centre का मदद करना है। और मदद करने के लिए आपको पता ही है, कहते हैं ना, कहते हैं जो समझदार होते हैं उनका इशारा ही काफ़ी होता है, उनको बार बार बोलने की आवश्यकता नहीं होती है। और पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो इसलिए अच्छा है सब्सक्राइब कर लीजिए और Tripan study centre के जो है लुत्फ़ उठाइए। देखिए Tripan सेंटर सिर्फ एक क्लास के बच्चों के लिए अग्रसर नहीं है, यहाँ पर जो है एट्थ से लेकर जो है एम ए तक के बच्चों के लिए हर कुछ यहाँ पर उपलब्ध है। और आप इसके प्लेलिस्ट में भी देख सकते हो। अगर आप प्लेलिस्ट में जाते हो, सब्सक्राइब कर लेते हो तो प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पर आपको सारे वीडियो देखेंगे। चाहे आप सिलेबस के अंतर्गत देखो, टॉपिक के अंतर्गत देखो या क्लास के अंतर्गत देखो, सभी का प्रावधान किया गया है, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, अगर कुछ विचार रखना चाहते हो, कुछ कहना चाहते हो, कुछ जो है अपना विचार हम मेरे साथ साझा करना चाहते हो, तो इसके लिए आप कमेंट का ऑप्शन है, कमेंट आप कर सकते हो।